हेलो स्टूडेंट्स आज हम करेंगे डारेक्ट रेट अफ एजुकेशन की वर्कशीट नमबर 156 जिसका सब्जेक्ट है मैट्स और आज डेट है 29 जैन्वरी 2021 ये वर्कशीट क्लास थर्ड के बच्चों के लिए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वर्कशीट बच्चों आपको यहाँ पर अपना नेम लिखना है यहाँ पर आपकी कलास पहले से ही लिखी हुई है तो आपको अपना सेक्शन लिखना है और यहाँ पर लिखना है आपको अपने टीचर का नेम हमारी आज की वर्कशीट का टॉपिक है किसकी कितनी चलांगे आज टीपू मेंडक, मीकू खरगोश और नीटू कंगारू चलांग का खेल खेल रहे हैं टीपू मेंडक एक बार में दो की चलांग, मीकू खरगोश एक बार में तीन की चलांग और नीटू कंगारू एक बार में चार की चलांग लगाता है वे तीनों आपस में बाते करते हैं कि सबसे कम चलांगों में बारा नंबर के पत्थर पर कौन पहुँचता है तो बच्चो आज कौन-कौन खेल रहे हैं तीपू मेंडक, मीकू खरगोश और नीटू कंगारू तो टीपू मेंडक एक बार में दो की चलांग लगा सकता है, मीकू खरगोश एक बार में तीन की चलांग और नीटू कंगारू एक बार में चार की चलांग लगाता है तो अब वो तीनों आपस में बाते कर रहे हैं कि सबसे कम चलांगों में जो 12 नंबर का पत्थर है उस पर कौन पहुंच सकता है तो चलिए बच्चों देखते हैं तीपू मेंडक की चलांग तो जब टीपू मेंडक ने पहली चलांग लगाई तो वो पहुंच गया 0 से 2 पर ठीक है क्योंकि वो कितने कितने की चलांग लगाने वाला है दो दो की चलांग लगाने वाला है तो 0 से कहां पहुंच गया 2 पर प पहुंच गया ठीक है पहले कहां पर था दो पर था और फिर उसने दो की चलांग लगाई तो कितना हुआ दो जमा दो चार तो अब वो पहुंच गया चार पर और यह चलांग कौन सी है दूसरी चलांग है इसी तरह से अब उसने लगाई तीसरी चलांग तो चार पर वो अभी है और चार से उसने फिर दो की चलांग लगाई तो अब वो कहां पर पहुंचा चार जमा दो कितना होता है चार जमा दो होता है छे तो अब वो पहुंच गया छे पर यानि की तीसरी चलांग में वो कहां पहुंच गया छे पर पहुंच गया इसी तरह से जब उसने छे से फिर दुबारा से 2 की चलांग लगाई तो वो कहां पहुँच गया बच्चो 6 जमा 2 कितना होता है 6 जमा 2 होता है 8 कितना होता है 8 तो अब वो पहुँच गया 8 पर कहां पहुँच गया 8 पर तो ये थी उसकी 4 चलांग और इसी तरह से अब उसने आठ से दुबारा दो की चलांग लगाई तो वो कहां पहुँचेगा आठ जमा दो बराबर दस ठीक है तो अब वो पहुँच जाएगा दस पर यानि कि अपनी पाँचवी चलांग में वो पहुँच गया दस पर इसी तरह से अब उसने दस पर पहुचने के बाद दो की एक और चलांग लगाई और जब उसने दस से दो की एक और चलांग लगाई तो वो कहां पर पहुँचा दस जमा दो कितना होता है बारा तो अब वो पहुँच गया बारा नमबर के पत्थर पर यानि कि ये है उसकी छटी चलांग तो बच्चो टीपू मेंडक ने कुल कितनी चलांगे लगाई 12 तक पहुँचने के लिए 6 चलांगे लगाई ठीक है तो ये हो गया 2 जमादो 4 4 जमादो 6 6 जमादो 8 8 जमादो 10 और 10 जमादो 12 ठीक है बच्चो तो यहाँ पर हमने क्या करा बार बार 2 को जमा करा जिससे कि हमको ये पता चला कि वो 12 पर कैसे पहुँचा मीकू खरगोश ने चलांग और मीकू खरगोश ने 3-3 की चलांग लगाई तो आईए देखते हैं बच्चो तो जब उसने 0 से पहली चलांग लगाई 3 की तो वो कहा पहुच गया वो पहुच गया 3 पर ठीक है तो 0 पर वो था 0 से जब उसने पहली 3 की चलांग लगाई तो वो पहुच गया 3 पर 0 जमा 3 कितना होगा 3 ही होगा तो पहली चलांग में वो पहुच गया 3 पर तो चलिए देखते हैं कि जब उसने तीन से दूसरी चलांग लगाई तीन की तो वो कहाँ पर पहुँचा तो बच्चो तीन से दूसरी चलांग लगाने पर वो कहाँ पर पहुँचेगा तीन जमा तीन कितना होता है छे होता है तो दूसरी चलांग में वो पहुँच गया 6 पर तो ये है उसकी दूसरी चलांग इसी तरह से अब उसने तीसरी चलांग लगाई तो 6 से जब उसने 3 की तीसरी चलांग लगाई तो वो कहां पहुँचेगा 6 जमा 3 9 तो वो पहुँचेगा 9 पर ठीक है तो यह है उसकी तीसरी चलांग अब उसने लगाई चौथी चलांग तो वो है नौ पर और नौ से जब उसने तीन की चौथी चलांग लगाई तो वो कहां पहुँचेगा 9 जमा 3 12 तो वो पहुँच गया 12 पर जानि कि 4 छलांग में वो कहां पहुँच गया 12 पर पहुँच गया ठीक है तो यहां पर भी हमने क्या करा बार बार 3 को जमा किया ठीक है बच्चो तो चलिए अब हम नीटू कंगारू की छलांग देखते हैं निटू घंगारू लगाने वाला है 4-4 की छलांग, तो जब उसने 4 की पहली छलांग लगाई, तो वो 0 से कहां पर पहुँच गया बच्चो? 4 पर पहुँच गया, पहली छलांग में 4 पर पहुँच गया, 0 जमा 4 कितना होता है? चार होता है और जब उसने चार की दूसरी चलांग लगाई तो वो चार से कहां पर पहुँचेगा चार जमा चार कितना होता है आठ तो वो पहुँचेगा आठ पर तो ये है उसकी दूसरी चलांग और इसी तरह से जब उसने 4 की एक और चलांग लगाई तो वो पहुँच गया 8 जमा 4 12 पर कहां पर पहुँच गया 8 जमा 4 12 पर यानि कि जो तीसरी चलांग थी उसमें वो कहां पहुँच गया बच्चो 12 नमबर के पत्थर पर तो क्या आप जानते हैं कि बार बार जमा करने को हम क्या कहते हैं बार बार जमा करने को हम गुणा करना कहते हैं क्या कहते हैं बच्चो गुणा करना repeated addition is called multiplication ठीक है तो इसे हम इस तरह से भी लिख सकते थे जैसे देखिए टीपू मेंडग की कितनी चलांगे थी छे चलांगे ठीक है और उसने कितने कितने की चलांग लगाई दो दो की चलांग ठीक है तो इसे हम कह सकते हैं इसी तरह से मीकू खरगोश जो था उसने कितनी चलांगे लगाई चार चलांगे कितनी चलांगे लगाई? चार चलांगे और कितने किती? तीन तीन की थी तो हम इसे लिख सकते हैं 4 into 3 यानि की 4 multiply 3 4 threes are 12 और इसी तरह से नीटू कंगारू ने कितनी चलांगे लगाई? तीन चलांगे तो यहाँ पर हम लिख देंगे 3 और यह तीन चलांगे कितने किती थी बच्चो? 4 चार की थी तो इसे हम लिख सकते हैं 3 गुडा में 4 यानि की 3, 4 जार 12 ठीक है बच्चो? प्रशन दूसरा देखिए सबसे कम चलांगों में 12 नंबर के पत्थर पर कौन पहुँचा? तो यह आपको खुद से बताना होगा आपने इन तीनों की चलांगों को देखा है और यहाँ पर हमने उन्हें लिख भी दिया है तो अब आप बताएंगे कि सबसे कम चलांगों में 12 नंबर के पत्थर पर कौन पहुँचा? और उसका नाम आप यहाँ पर लिखेंगे प्रश्न 3 क्या आप नीचे दी गई टेबल को पूरा करेंगे? बच्चो आपको नीचे एक टेबल दी गई है जिसे कि आपको पूरा करना है तो आये देखते हैं कि उस टेबल में क्या क्या लिखा है तो उसके पहले कॉलम में लिखा है पत्थर का नंबर जहाँ पर की पहुँचना है दूसरे कॉलम में लिखा है किसने चलांग लगाई तो यहाँ पर आपको उनके नाम दिये हैं जिन्होंने चलांग लगाई है और तीसरे कॉलम में है कि कितनी चलांगों में वो वहाँ पर पहुंचे है और चौते कॉलम में बताना है कि कौन कम चलांगों में वहाँ पर पहुंचा है ठीक है तो पहला नंबर है आठ क्या है आठ और फर्स्ट कॉलम के अंदर दो नाम है एक है टीपू मेंडग का और दूसरा है नीटू कंगारू का तो चलिए देखते हैं कि ये कितनी चलांगों में आठ तक पहुँचे है तो सबसे पहले टीपू मेंडग को देखेंगे टीपू मेंडग लगाने वाला है दो की चलांग कितने की चलांग दो की चलांग और कहा तक पहुँचना है आठ नंबर के पत्थर तक पहुँचना है ठीक है तो इसको हम क्या करेंगे सबसे पहले जो टीपू मेंडग है वो उसने जब पहली चलांग लगाई तो वो जीरो से कहा पर पहुँच गया जीरो जमा दो क्योंकि वो दो की चलांग लगाने वाला है ना तो इसलिए तो जीरो जमा दो कितना होता है बच्चो दो तो पहली चलांग लगाने पर वो पहुँच गया दो पर पहली चलांग में कहा पर पहुँचा दो पर इसी तरह से अब उसने लगाई दूसरी चलांग तो जब उसने दूसरी चलांग लगाई तो कितने पर पहुँचेगा दो जमादो चार तो अब वो दूसरी चलांग में पहुँच जाएगा चार पर यह है उसकी दूसरी चलांग इसी तरह से अब उसने लगाई तीसरी चलांग ठीक है तो जब उसने तीसरी चलांग लगाई दो की तो वो कहाँ पर पहुँचा चार जमा दो छे पर तो बच्चो अब वो पहुँच गया तीसरी चलांग में छे पर इसी तरह से जब उसने लगाई चौती चलांग तो वो कहाँ पर पहुँचेगा छे जमा दो आठ तो अब उसने जब चौती चलांग लगाई तो वो पहुँच गया आठ नंबर के पत्थर पर तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि उसने चार चलांगे लगाई कितने कि दो दो की तो इस तरह से वो पहुँचा आठ पर फो टू जार एट ठीक है इसी तरह से अब हम देखेंगे नीटू कंगारू की चलांग तो बच्चो नीटू कंगारू ने कितनी चलांगे लगाई आए देखते हैं नीटू कंगारू लगाने वाला है चार चार की चलांग कितने की चलांग चार चार की चलांग तो जब नीटू कंगारू ने चार की पहली चलांग लगाई तो वो जीरो से कहा पर पहुँचेगा जीरो जमा चार चार तो वो पहली चलांग में कहा पर पहुँच गया चार पर और जब उसने चार से दूसरी चलांग लगाई चार की तो वो कहां पर पहुँचेगा चार जमा चार आठ पर तो दूसरी चलांग में वो पहुँच गया आठ पर कहां पर पहुँच गया आठ पर पहुँच गया तो इसका मतलब कि उसने दो चलांगे लगाई चार-चार की तो यह हुआ 24008 ठीक है तो अब बताइए कि कौन कम चलांगों में पहुँचा तो टीपू मेंडक ने लगाई चार चलांगे और निटू कंगारू ने लगाई दो चलांगे तो किसने कम चलांगे लगाई बच्चो बिल्कुल सही नीटू कंगारू तो आप यहाँ लिख देंगे नीटू कंगारू ठीक है अगला देखते हैं अब जो हमारा अगला नंबर है वो है 24 क्या है 24 तो मीकू खरगोश लगाने वाला है तीन-तीन की चलांग तो 24 तक पहुँशने के लिए उसे कितनी चलांगे लगानी होंगी तो बच्चो इसे आप इस तरह करने की बजाए एक आसान तरीके से भी कर सकते हैं आपको ये देखना होगा कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसे तीन से गुणा करने पर 24 आता है क्योंकि हम अल्रेडी इससे पहले जान चुके हैं कि बार-बार जमा करने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं गुणा करना कहते हैं ठीक है तो मीटू का खरगोश लगाने वाला है तीन-तीन की चलांग और उसे पहुँचना है 24 पर तो अब हमें उस नंबर को ढूणना होगा जिसे तीन से गुणा करने पर क्या आता हो 24 आता हो तो बच्चों ऐसा कौन सा नंबर है बिल्कुल सही ऐसा नंबर है 8 8-3-0-24 इसका मतलब यह हुआ कि मीकू खरगोश ने 8 चलांगे लगाई 3-3 की जिसे 4 से गुणा करने पर कितना आता है 24 आता है क्योंकि उन्हें कहां पर पहुँचना है 24 पर पहुँचना है तो जल्दी से बताईए ऐसी संख्या कौन सी है बिल्कुल सही बच्चों ऐसी संख्या है 6 6-4-0-24 तो इसका मतलब यह हुआ कि नीटू कंगारू ने 24 तक पहुँचने के लिए 4-4 की 6 चलांगे लगाई ठीक है अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि इन दोनों में से कौन कम चलांगो में 24 नंबर के पत्थर तक पहुँच गया तो जल्दी से देखकर बताईए बिल्कुल सही नीटू कंगारू 6 चलांगो में ही 24 नंबर के पत्थर तक पहुँच गया तो इसलिए हम यहाँ पर भी लिख देंगे नीटू कंगारू तो बच्चों आप इसे दोनों तरह से सॉल्व कर सकते है ठीक है तो अब आपको जो थर्ड वाला है उसे खुद से करना होगा प्रश्न चार अपनी कौपी में 2 और 5 की चलांगे बना कर बताईए कि 20 तक किस चलांग से जल्दी पहुँचेंगे तो बच्चों अब आपको अपनी कौपी में 2 और 5 की चलांगे बना कर बताना है कि 20 तक किस चलांग से जल्दी पहुँच जाएंगे तो उसके लिए आप क्या करेंगे उसके लिए सबसे पहले आप 2-2 की चलांगे बनाएंगे और उसके बाद 5-5 की चलांगे बनाएंगे ठीक है तो चलिए देखते हैं तो 0 से जब हमने पहली दो की चलांग लगाई तो हम कहां पर पहुचे 0 जमादो 2 पर पहुचे इसी तरह से जब हमने दूसरी दो की चलांग लगाई तो हम कहां पर पहुचे 2 जमादो 4 पर पहुचे और जब हमने तीसरी चलांग लगाई तो हम कहां पर पहुँचे चार जमादो छे पर पहुँचे और छे से जब दो की चलांग लगाई तो हम कहां पर पहुँचे चे जमादो आठ पर पहुँचे और आठ से जब हमने फिर से दो की चलांग लगाई तो कहां पर पहुँचे 8 जमादो 10 पर पहुँचे और जब 10 से हमने 2 की चलांग लगाई तो हम कहाँ पर पहुँचे 10 जमादो 12 पर पहुँचे और 12 से जब हमने फिर से 2 की चलांग लगाई तो हम पहुँचे 12 जमादो 14 पर 14 से 2 की चलांग लगाने पर हम पहुँचेंगे 14 जमादो 16 पर और 16 से फिर 2 की चलांग लगाने पर हम पहुँचेंगे 16 जमादो 18 पर और 18 से फिर से 2 की चलांग लगाने पर हम पहुँचेंगे 18 जमादो 20 पर ठीक है? तो आएए देखते हैं कि हाँ पर कितनी चलांगे लगाई गई हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस तो बच्चों, दो-दो की चलांग जब हमने लगाई तो बीस तक पहुँचने के लिए हमें कितनी चलांगे लगानी पड़ी? हमें लगानी पड़ी दस चलांगे चीक है? तो दस चलांगे कितने की? दो-दो की तो टेन टूज आर, ट्वेंटी इसी तरह से अब हमें लगानी है पाँच-पाँच की चलांगे तो चलिए देखते हैं तो जीरो से जब हमने पाँच की पहली चलांग लगाई तो हम कहाँ पर पहुँचेंगे? जीरो जमा पाँच पाँच पर तो आईए देखते हैं कि कितनी चलांगे हुई एक, दो, तीन, चार तो बच्चों पाँच-पाँच की कितनी चलांगे लगी? बीस तक पहुँचने में चार चलांगे चार चलांगे पाँच-पाँच की तो फोर, फाइवजार, ट्वेंटी ठीक है? तो बताईए कि बीस तक पहुँचने के लिए हम किस चलांग से जल्दी पहुँचेंगे? पाँच की चलांग से चीक है? तो यहाँ पर हम लिखेंगे पाँच की चलांग ऐसे ही अगला प्रश्न देखिए अपनी कॉपी में 3 और 6 की चलांगे बनाकर बताईए कि 36 तक किस चलांग से जल्दी पहुँचेंगे? तो बच्चो अब आपको अपनी कॉपी में 3 और 6 की चलांगे बनाकर बताना है कि संख्या 36 तक पहुँचने के लिए कौन से चलांगों से आप जल्दी वहाँ पर पहुँच जाएंगे तो इसे आपको खुद से करना होगा प्रेश नमबर छे अगर आपको 50 तक पहुँचना है तो आप 2, 3, 4, 5, 10 में से किस छलांग से जल्दी पहुँचेंगे और कितनी बार में तो यह हम औरड़ी सीख चुके हैं कि इसे किस तरह से निकालना है तो इसे आप खुद से कीजिएगा आगे देखते हैं इस कारेपत्रिका के अभ्यास के लिए अपनी कक्षा की गणित अभ्यास पुस्तिका में से प्रेश्ट संख्या 81 यानि की 81 भी कीजिए तो अब आपको अपनी गणित अभ्यास पुस्तिका में से पेश नमबर 81 करना है तो उसे भी आप जरूर कीजिएगा इसी के साथ आपकी आज की वर्क्षीट कम्प्लीट होती है